पड़ा हुआ है सहरा पे देखें इन दोनों डेजर्ट के दरम्यान में जील है वहाँ पे हवेली भी है सस्रीपन्नू की दोस्तों मैं हूँ आपका दास, मनोहर दास और वेलकम करता हूँ आपका माही विलोग्स पागिस्तानी में, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हमारे साथ मेरे साथ महींदर और हितेश कुमार है, और इनके आथ में पानी की बोटल तो अभी संसेट भी हो रहा है, पीछे आप तो अभी हम खेड़े हुए हैं अपनी खेतों में और निकल रहे हैं डेजट की तरफ क्योंकि खुंबी का सिजन आ गया है तो यह सोगात होती है साल के बाद निकलती है जब भी गर्मियों में सावन में बरसात होती है तो बारिश के बाद जब भी एक मतलब कि चार-चार बनाएंगे आज और आपको वह भी रेसिपी बना के दिखाएंगे तो हम निकल रहे हैं डेजट की तरफ यह बिल्कुल फ्रंट पर सामने डेजट है इस साइट वे आपने प्रिविएस वीडियों में देखी थी यह गार है हमारे यह खेत और इस साइट वे तकरिबन यह न खुंबी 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 तो हम अभी गाउं से साइट पर निकल आए हुए हैं डेजट की तरफ यह एक साइट पर फसल है और इस साइट पर कुछ भी नहीं हुआ पिछले तकरिबन साथ आठ सालों से यह ऐसे बंजर पड़ी हुई है क्योंकि जब कभी भी यह थोड़ बिल्कुल कुछ भी नहीं हुए हमारा रोकी भी है रोकी तो यह हाल आप देख सकते हैं यहां पर साथ आठ साल से फसल नहीं हो रही है बिल्कुल हमारे गाउं में खुंबी निकली भी आया या नहीं आप नहीं गया किसी से पूछा नहीं कोई भी नहीं गया अच्छा उनक और हम भी उनके पीछे जा रहे हैं देखते हैं हमें मिलती है या नहीं तो संसेट भी हो रहा है मुझे लगता है हमारे यहां पर पहुंचते हैं पहुंचते हैं डेजर्ट पर दिन गरूब हो जाना है और हम ऐसे ही फिर वापस आ जाएंगे काफी दिन हो गए थे कोई वीडियो भी नियू नहीं बनाई थी अपडेट नियू नहीं थी तो इसलिए आज बैठा हुआ था शाम का टाइम था बचों को टिशन पढ़ाया और उनको कहा मैंने चलो आज चलते हैं थोड़ी सी मोज मस्ती भी करते हैं और डैजर्ट की सेर भी नहीं गए तो अभी जा रहे हैं ठीक है यह आवाजें पिछे आपको आ रही है और आप कोमेंट में लाजबी बताईएगा कि यह कौन सा परिंदा है और किसकी आवाज आई यह जो पिछे आप देख रहे हैं खेत यह तकरीबन जब मैं थार्ड क्लास में पढ़ता था तो इसकी बिजाई हम करते थे बाबा वालों के पास होती थी यह तब यहां पे जो फसल उतरती थी गंदम तकरीबन चालिस पैंटालिस पचास मन एकड़ उतरती थी आज यह हाले पिछले दस सालों से ऐसे पढ़ी हुई है बंजर कलर जिसे क्याते ना कलर चड़ा हुआ है इस तक्रीबन डेट दो किलो मेटर का फासला करने के बाद डैजर्ट पे पहुंच चुके है यह सामने बिल्कुल डैजर्ट सहरा यह वो इंडिया तक फैला हुआ है राजिस्तान तक और यहां पर यह देखें यह लाना इसे कहते हैं कुछ पड़ा हुआ है सहरा यह देखें यह किसी चीज छमड़ा है। शायद कोई चीज यहां पर मरी है उसको जानवरों ने खाया है यहां पिर किसी ने मतलब किसी का कोई जानवर की डैथ हुई है फिर उन्होंने उसका जो मतलब कि कोश्ट वगरा निकाला और उसका चंबड़ा यहां पे फैंक के चले गए है तो यहां से यह टीला स्टार्ट हो रहा है चड़ते हैं यहां से इस पे हर जगा का न एक अपना स्कून होता है हर जगा का अभी डैजर्ट पे आये तीले के टोब पे चड़े हुए सकून मैसूस हो रहा है सवसुतना टीला बहुत ही न दिल को लुबार यह मन्ज़र और इस साइट मेश्चे ऑस्पर आप देखें किश्च पीट टीला यह डेजर्ट सहरा सारा और दरम्यान में यह हमारी बस्ती है सामने वह सामने आप अब घर देख सकते हैं हमारे संसेट भी हो रहा है बिलकुल उपर संसेट नीचे घर और हम अभी टीले पर खड़े हुए है आद दोस्तों कैसा फिल करें हो अच्छा कैसा मंजर है मज़ा रहा है खोबसूरत आ रहा है मज़ा भी आ रहा है खूबसूरत भी आ रहा है दुनों आ रहे और क्या आ रहा है आपको यह केर का पोधा है छाहाँ है यह प्यारे प्यारे से इसको फूल लगे हुए है और यहां पर यह केर है का जाता है कि ब्राइने जबाने में पहले यह जो लोग सहरा पर रहते थे न वो इसका अचार डाला करते थे और बहुत ही लजीज बनता था इसको केर कहते हैं आपने जूते यहां पर छोड़ा हूं पैदल जा रहा हूं सकूर मिल रहा है सकूर पैरों को यह बेल है तरू की कोड़ तुमबा इसकी प्रीविएस वीडियो में मैंने डिटेल डाली हुई है मस्ट वाच और बताईएगा कैसी है वो वीडियो दिन भी ढलने को है और हम बे टाइम से घर से निकले हैं चलो ना मिली तो क्या है उन्जोई तो करेंगे रॉकी क्या कर रहा है इदर यहां पर यह ग्रिगट बैठा हुए यह कलर चेंज करता है अपनो यह देखे जब इसके उपर कोई खत्रा आता है यह डर के मारे भागता है और अपने कलर को चेंज करता है उसे में वापस चलते हैं यह और जानवर यहां पर रैप्टाइल है बताईए का कमेंट में कि यह क्या होते हैं यह डैजर्ट पर आपको बहुत ज़्यादे देखने को मिलेंगे ठीक है लाजमी बताना यह क्या चीज़ है यह इन दोनों अब आपनी मोजों में यहां से बहा करता था यह उसी के आसार है दर्मियान में अभी भी वो पानी खड़ा हुआ है यहां पर वो सामने एक बस्ती है जिसे 221 सनडा भी कहते हैं उनका टावर नजर आ रहा होगा आपको वहां पे हवेली भी है सस्री पन्नू की और अच्छी स्टोरी उस पर भी मैंने वीडियो बनाई थी हवेली को दिखाया था वो लाजमी मेरी प्रिवियस वीडियो में जाके देखना पड़ी होगी बहुत ही प्यारी अच्छी और इंट्रस्टिंग वीडियो है वो गर्मी भी है शाम का टाइम है हवा नहीं चल रही हालत आप अ बिल्कुल हो चुका है मतलब कि गरूब हो चुका है जब हम निकले थे तब काफी ऊपर था अभी तो बिल्कुल मद्धम हो चुका है यह अंधेरा भी हो रहा है और टाइम जो है टाइम हो चुका है छे सतावन मतलब कि साथ बजरे अंधेरा हो जाएगा तो थोड़ी देर और घूम के हम निकल लेते हैं घर की तरफ यह क्या चीज़ है तकरिमन हफता पहले बारिश हुई थी तो रेज जब सूखती है ना यह तो काफी सूख चुकी है यह देखे नीचे से गीली मिट्टी भी आ रही है तो जब इतनी इतनी रेज सूखती है फिर खुम भी ना निकल कावन की बरसात होती है फिर यह उगती है कुदरती तोर पे और बहुत से इलाकों में खुम्भी की काश्ट भी की जाती है कोई आर्टिफिशल खूद भी तियार करते हैं बनाई जाती है उनके खेत होते हैं जैसे इंडिया में बहुत ज्यादा काश्ट की जाती है तो सहरा से भी उपर टाइम हो चुका है और सूरज बिलकुल ढ़ल चुका है तो रात में अभी सावन में ना साफ बहुत ज़ादा निकलते हैं जो जितने भी हश्रात होते हैं रैप्टाइल्स होते हैं वो सारे इस महीने में बाहर निकलते हैं ठीक है तो इससे अच्छा हमने जूते वगरा भी नहीं पहने हुए और जो माहूल भी है डैजर्ट का ऐसा होता है थूबर थाबर और यहां पर यह जाड़ियां वगरा तो कहीं कोई नुकसान ना करा बैठें तो इससे पहले के दिन और मतलब के अंधेरा हो जाए तो हम घर को रवाना होते हैं बाकी सुबा हमारी वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि दो तीन यूट्यूबर आ रहे हैं मेरे पास उन्होंने कहा था कि हमने डैजर्ट भी घुमना है और हमने खुम्भी की मतलब के खुम्भी ढूंडने भी जाना है डैजर्ट पे तो सुबा की वीडियो के लिए व